हेलो दोस्तों, तो क्या है आपके स्क्रीन पर वो आप खुद ही देख सकते हैं। इस समय आपके स्क्रीन पर है फूड न्यूट्रिशन एंड हाइजीन, जो कि आपका कंपलसरी सब्जेक्ट है, का पेपर जो कि बीए क्लास का हो चुका है। तो मैं आपके सामने लेकर आया हूं बीए वाले पेपर का आगरा यूनिवर्सिटी जो है हमारी DBRAU university जो है उसके फूड न्यूट्रिशन एंड हाइजीन के पेपर का सोल्यूशन। ये सॉल्यूशन मैं इसलिए भी लेकर आया हूं क्योंकि अभी जो बीएससी, बीकॉम और अदर यूनिवर्सिटीज का पेपर बचा हुआ है उनको एक दिशा निर्देश, एक गाइडेंस मिल सके कि आखिर पेपर कहां से आने वाला है, कैसा आने वाला है और रिलेटेड क्वेश्चन कैसे होंगे। आपको बता दूं, ह्यूमन वैल्यूज और एनवायरमेंटल स्टडीज, ह्यूमन वैल्यूज और एनवायरमेंटल स्टडीज जो थर्ड सेमेस्टर का कंपलसरी पेपर है इसी जैसा, उसके पिछले पेपर को सॉल्व करने से हमें बहुत ज़्यादा मदद मिली। तो आज मेरे पास मैसेजेस आ रहे हैं, मैं बहुत ही खुश हो रहा हूं कि बीएससी बीकॉम वाले बच्चों को बीए वाले बच्चों के ह्यूमन वैल्यूज के पेपर के सॉल्यूशन से बहुत ज़्यादा फायदा मिला। तो ठीक है, हम लोग शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर ही है, पूरे छह सेमेस्टर हम लोगों को साथ में पढ़ना है। और अगर आप लोग यहाँ प्रेजेंट हैं तो प्लीज अपना नाम और अपने कॉलेज का नाम लिखकर कमेंट बॉक्स में पेस्ट कर दीजिएगा, जिससे मुझे पता चलता रहे कि भाई कौन-कौन लोग कहां-कहां किस-किस कॉलेज से हमारे बीच आ रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। इसका पूरा सॉल्यूशन मेरे पास ऑलरेडी मौजूद है और बहुत खुशी के साथ कह रहा हूं कि 75% जो एग्जाम है वो जो हम लोगों ने तीन क्लासेस में पढ़ा था, तीन क्लासेस में पढ़ा था, उसी के अंदर से आया है। मुझे बहुत ही खुशी हो रही है ये बात आप लोगों से कहते हुए। सबसे पहला सवाल, मिड डे मील स्टार्ट करने वाला पहला स्टेट कौन सा था? तमिलनाडु इसका सही जवाब है। इसके ऊपर मूवी भी आपने देखी होगी, तो कंगना रनौत जो होती हैं इस मूवी के अंदर हैं, नाम मैं नहीं बता रहा, आप लोग कमेंट में बताइए क्या नाम है उस मूवी का। तमिलनाडु पहला राज्य था जिसने मिड डे मील की योजना लागू करी थी। मिड डे मील क्या होता है आपको पता ही होगा, इसके ऊपर और भी सवाल आ सकते हैं कि मिड डे मील प्रोग्राम कब शुरू हुआ था, ये सब मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूं, वहां से पढ़ लीजिएगा। ये जो था पहला राज्य था इसको शुरू करने वाला। मिड डे मील वो स्कूल में जो बच्चों को खाने, दोपहर में इंटरवल में खाना मिलता है स्कूल की तरफ से, that is called mid day meal. सरकारी स्कूलों में ये योजना लागू है। Which of the following mineral element muscle को कॉन्ट्रैक्शन करने के लिए, हिंदी में पढ़ेंगे, कौन से खनिज तत्व को पेशीय संकुचन यानी मसल के संकुचन के लिए कौन सा इनमें से आवश्यक है? इसका सही जवाब है कैल्शियम। कैल्शियम इसका सही जवाब है। मिड डे मील प्रोग्राम देखो फिर से आ गया, मैंने कहा था ना कई सारे प्रोग्राम हैं, जैसे आईसीडीएस मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। अच्छा, अब सवाल उठता है कि क्या मैंने आपको इसके बारे में पढ़ाया था, तो जरा ऑल टैप करके मैं आपको लेके जाता हूं, रुकिए जरा एक सेकंड, हमारे ये वाले नोट्स के अंदर। ये नोट्स मैं ऑलरेडी ग्रुप में शेयर कर चुका हूं। इस नोट्स की क्लास नंबर थ्री के जो नोट्स है ना, उस पे मैं आपको लेके आ रहा हूं। क्लास नंबर थ्री के हैं ये नोट्स। देखिए भाई, क्लास नंबर थ्री के नोट्स के अंदर मैंने साफ साफ यहाँ पे मिड डे मील प्रोग्राम का लिखा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे ये लिखा है मिड डे मील प्रोग्राम। मैंने साफ साफ लिखा हुआ है, यहाँ ड्रॉ भी कर लेता हूं मैं, रुकिए एक सेकंड। ये देखिए mid day meal programme ICDS उन्नीस सौ पचहत्तर अट्ठाईस अक्टूबर किस काम से है, किसने शुरू किया है, साफ साफ यहाँ पर हम लोगों ने पढ़ा था इसको। वापस आ जाता हूं इसके अंदर मैं। आईसीडीएस क्या है, आगे इसके ऊपर भी सवाल आया है। तो भाई मिड डे मील प्रोग्राम के क्या-क्या फायदे होते हैं? देखिए, नामांकन में वृद्धि हो जाती है, ज्यादा से ज्यादा बच्चे स्कूल जाते हैं, जातिगत भेदभाव कम होता है। कैसे कम होता है कि हर जाति, हर क्रीड, लड़का लड़की सब लोग साथ में बैठकर खाना खा रहे हैं। कितना अच्छा भाव छुपा हुआ है मिड डे मील के अंदर। बच्चों के स्वास्थ्य में सुधार होता है, बिल्कुल सही बात है। बच्चों के परीक्षा में अधिक अंक आएंगे या नहीं आएंगे, ये तो उनकी पढ़ाई के ऊपर निर्भर करता है, मिड डे मील प्रोग्राम के ऊपर निर्भर नहीं करता है। एक बैलेंस डाइट, हमने संतुलित आहार के बारे में चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के बढ़ा, ये किसमें सहायक होता है? बैलेंस डाइट जो होती है वो मैल न्यूट्रिशन, कुपोषण से हमको बचाती है। क्लास नंबर वन की तरफ चले जाइए, क्लास नंबर वन की तरफ हम लोग आ जाते हैं। इसके अंदर मैं आपको एक याद दिलाना चाहूंगा, क्लास नंबर वन में हमने क्या पढ़ा था? क्लास नंबर वन में हमने पढ़ा था, पहुंच रहा हूं बस एक सेकंड दीजिए। ये रहा भाई मैल न्यूट्रिशन किससे होता है, इसी के ऊपर सवाल आ गया। अगर बैलेंस डाइट रखेंगे, बैलेंस डाइट भी पढ़ा है हमने वहां पे, तो हम क्या है मैल न्यूट्रिशन से बचे रहेंगे। Principles of meal planning, meal planning ये भी हमने पढ़ा था, यानी भोजन योजना, यानी घर में क्या बनेगा ये किस किस चीज पर निर्भर करता है। आपके घर के अंदर क्या क्या बनेगा ये निर्भर करता है कि आपकी पोषण की जरूरतें पूरी हो, ये निर्भर करता है कि आपका खाना खाने योग्य हो, ये निर्भर करता है कि उसकी तृप्ति मिले, आपको खाना खा के सेटिस्फेक्शन जरूर प्राप्त हो। उपरोक्त सभी इसका सही जवाब है। एम, ये जो एमा, एमाइलेजेस की बात हो रही है जो कि उपस्थित होते हैं लार में या थूक में, सलाइवा में होते हैं, उससे किस चीज का ब्रेकडाउन होता है, मतलब कार्बोहाइड्रेट किस चीज में ब्रेकडाउन होते हैं, इसका सही जवाब है simple sugar. Which food group in our body source of energy, energy का स्रोत कौन सा फूड ग्रुप इनमें से होता है? ब्रेड्स एंड सीरियल इसका सही जवाब है। हाईएस्ट कैलोरिफिक वैल्यू किस चीज की है, यानी सबसे ज्यादा ऊर्जा किस चीज से प्राप्त होती है, तो इसका सही जवाब जो है वो है फैट। इससे नाइन और कार्बोहाइड्रेट से फोर। ये इसकी एक टेबल है, वो मैं आपसे शेयर कर दूंगा कि किस चीज को लेने से, कार्बोहाइड्रेट लेने से कितनी पावर मिलती है, वसा से कितनी एनर्जी मिलती है, प्रोटीन से कितनी मिलती है, विटामिन से सबसे ज्यादा शरीर को शक्ति मिलती है फैट्स को खाने से। फैट को खाने का मतलब ये नहीं है कि ज़ॉम्बी बन जाए और मोटा तगड़ा जो देखे उसको खा जाए, ऐसा भी नहीं करना है। लेकिन फैट्स खाने से हमें सबसे ज्यादा एनर्जी मिलती है, लेकिन फैट अगर ज्यादा मात्रा में जाएगा तो नुकसानदेह भी हो सकता है। चलो थोड़ी इधर उधर की बातें कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैं पूछना चाहूंगा आप लोगों के क्या हालचाल है और आप अपने कैरियर के बारे में आजकल क्या सोच रहे हो।
अभी आप नए नए ट्वेल्थ करके आए हैं तो मुझे उम्मीद है कि आप सोचते होंगे कि सर हम अपनी जिंदगी में क्या करें, कैसे करें। तो अगर आप ऐसा कुछ सोचते हो तो मैं ऐसा प्लान कर रहा हूं कि एक वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए जिसमें यह बताऊंगा कि बीए के हो, बीएससी के हो, बीकॉम के हो, मैथ कमजोर है, मैथ अच्छी है, साइंस अच्छी है, जीके कमजोर है, क्या है, कैसे है, क्या क्या ऑप्शन है, आईएएस बनना है, पीसीएस बनना है या और सरकारी नौकरियां या किस तरीके की चीज आप कर सकते हो, इसके ऊपर मैं एक वीडियो प्लान करने की सोच रहा हूं जब सभी बच्चों के एग्जाम्स होके जो समर वेकेशन चल रही होंगी उस दौरान। तो अगर आपको ठीक लगता है तो मुझे यस सर लिख दीजिए, तो मैं ऐसी एक वीडियो आप सब लोगों के लिए बनाने की सोच रहा हूं। अभी आप हाँ करेंगे तभी बनाऊंगा। चलिए आगे चलते हैं। और आगे चलने से पहले अगर मेरी वीडियो से आपको कोई फायदा मिल रहा है तो मेरे लिए एक बढ़िया सा यस सर लिख दीजिए, मेरे को एक बढ़िया सा हेलो लिख दीजिए, हाय लिख दीजिए, या पूछ ही लीजिए और सर क्या हालचाल है। भाई हम भी तो डिजर्व करते हैं कि हमसे कोई पूछे सर क्या हाल है आपके, है ना। वैसे मैं बढ़िया हूं, बड़ा खुश हूं कि आप सब लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं। इनमें से कौन सा फैक्टर है जो न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स पे असर डालता है ग्रोथ एंड एक्टिविटीज का? सही जवाब है ब्रेस्ट मिल्क जो होता है, मां का दूध। मां का दूध पिया है तो कॉलेज के बाहर मिलियो तेरे को सीधा कर दूंगा। आज भी हम लोग यही गाली देते हैं लोगों को, धमकी देते समय यही बोलते हैं मां का दूध पिया है, यानी मां का दूध सोचिए कितना पावरफुल होता है एक बच्चे के लिए। तो ब्रेस्ट मिल्क में किस चीज का अमाउंट जो है नहीं पाया जाता है? तो आपको बता दूं आयरन जो होता है वो ब्रेस्ट मिल्क में नहीं पाया जाता है। Which sugar in present in fruits, तो यहां से हम बिल्कुल इसको ऐसे कर सकते थे, फ्रू और फ्रू। फ्रूट्स के अंदर फ्रुक्टोज मिलता है। कौन सी शर्करा पाई जाती है फलों में? फ्रुक्टोज पाई जाती है। मैं आपको बता देता हूं, एक दो सवाल ऐसे होंगे जिनके जवाब मैं जान पूछ के आज गलत करने वाला हूं। वो इसीलिए कि मैं देखना चाहता हूं कि आप उसका सही जवाब पकड़ पाते हैं या नहीं पकड़ पाते। अगर आप पढ़ रहे होंगे तो पकड़ पाएंगे और मुझे कमेंट करके बताएंगे। साथ ही साथ मैं यहाँ पे ना कुछ पोल चलाता रहता हूं कमेंट बॉक्स में, तो उस पोल पे भी रिप्लाई जरूर किया करिए। Which of the following diabetes का सिम्टम कल पढ़ा था भाई, सॉरी परसों पढ़ा था हमने अपनी आखिरी वाली स्लाइड के अंदर कहा था चिल्ला चिल्ला के बच्चों डायबिटीज पढ़ जाना, डायबिटीज की बीमारी के बारे में जरूर पढ़ जाना। ये देखो डायबिटीज मैंने कहा था पढ़ जाना, दो तरीके की होती है, इसके बारे में लो और हाई दोनों होती है, पढ़ लेना। वही आ गया कि कौन सा सिम्टम है डायबिटीज का। पॉलीयूरिया अधिक पेशाब आना, हाँ डायबिटीज वाले को अधिक जो है पेशाब आती है, सच है, भूख भी अधिक लगती है, प्यास भी अधिक लगती है, उपरोक्त सभी इसका सही जवाब है। आगे चलते हैं। Which component affects meal planning? भोजन की योजना आयु, लिंग, मौसम, उपरोक्त सभी के अनुसार होती है। डी इसका भी सही जवाब है। क्वाशिरकोर, मैंने आपको चिल्ला चिल्ला के बताया कि भाई क्वाशिरकोर एक ऐसी बीमारी है जो कि एक डेफिशिएंसी, किसकी? प्रोटीन की डेफिशिएंसी की वजह से होती है। ओआरएस बचपन से पीते आए हैं, जब कब शरीर में पानी की कमी हो जाती है तो हम ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन को पीते हैं। ये पेपर मैं आपका इसलिए सॉल्व करा रहा हूं कि इनसे मिलते जुलते सवाल ही हमेशा एग्जाम्स के अंदर आते रहेंगे। यहां ओआरएस का फुल फॉर्म पूछ लिया है तो हो सकता है कि कल को सवाल में ये पूछ ले कि अगर शरीर में पानी की, हाइड्रेशन की कमी हो जाती है तो कौन सा सॉल्यूशन लेते हैं? ओआरएस का घोल पीते हैं। फॉलिक एसिड, फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी से कौन सी बीमारी होती है? एनीमिया। फॉलिक एसिड मतलब हमारे शरीर में खून जो है, ब्लड जो है, उसका बनना कम हो जाएगा, इसीलिए एनीमिया इसका सही जवाब है। एंटी स्टर्लिटी पहली वाली क्लास में बताया था, विटामिन ई जो होता है वो एंटी स्टर्लिटी विटामिन बताया जाता है, बांझपन विरोधी है विटामिन ई जो है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्लाइकोजन जो है हमारा ग्लाइकोजन, इसका सही जवाब है एनिमल स्टार्च है ये। अब आपके अगले पेपरों में सवाल आ सकता है जिनका ये पेपर नहीं हुआ है कि भाई एनिमल स्टार्च को क्या कहते हैं? ग्लाइकोजन कहते हैं। ऐसे करके इसको हमको पढ़ते चलना है। मीट, एग और टोफू, मांस, अंडे और टोफू किसके स्रोत हैं? हम सभी जानते हैं कि इससे उच्च मात्रा में प्रोटीन प्राप्त होता है। आपको एक टेबल पोस्ट की थी कि प्रोटीन किससे ज्यादा मिलता है, कार्बोहाइड्रेट किससे ज्यादा मिलता है, रेशे किससे ज्यादा मिलते हैं, ऊर्जा किससे ज्यादा मिलती है, तो आपको वो पढ़ते रहना है। बीएमआर की फुल फॉर्म होती है बेसल मेटाबॉलिक रेट। इसके अलावा एक और फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट थी बीएमआई, बॉडी मास इंडेक्स। इसकी फुल फॉर्म तो नहीं आई, लेकिन जो मैं बात कर रहा था लास्ट वीडियो में वो सवाल इसके अंदर आ गया था। Which of the following is fat soluble, याद है ना बच्चों, ए डी ई के, बी और सी, ये ए डी ई के थे फैट सॉल्यूबल, बी और सी जो थे ये थे वाटर सॉल्यूबल। आपको ले चलता हूं उसकी तरफ, किसकी तरफ? मैंने आपसे कहा था, मैंने आपसे कहा था कि ये वाली जो स्लाइड है ना, इसको अच्छे से देख लेना। फैट सॉल्यूबल कौन से हैं, वाटर सॉल्यूबल कौन से हैं। फिर आपसे कहा था कि इनके नाम जरूर याद कर लेना, उसमें भी बताया था बी सेवन बहुत इंपॉर्टेंट है, बी नाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, विटामिन ए को रेटिनॉल कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मैंने आपको पूरा का पूरा पढ़ाया था, अच्छे से मुझे ध्यान है। इसका सही जवाब है फैट सॉल्यूबल विटामिन। इनमें से कौन सा है? विटामिन डी फैट सॉल्यूबल है। ब्रेस्ट मिल्क में जो होती हैं सभी चीजें all of the above answer है। मिल्क और उसके प्रोडक्ट जो हैं वो ऑल ऑफ the above है। स्ट्रॉन्ग बोन्स, टीथ, मसल सभी में मदद करते हैं। इनमें से कौन सा न्यूट्रिएंट जो है वो एनर्जी का स्रोत होता है? 24 नंबर सवाल है ये। कार्बोहाइड्रेट जो है वैसे तो इसका सही जवाब होना चाहिए, लेकिन प्रोटीन भी जो होता है ना वो एनर्जी का स्रोत होता है। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सवाल है, इसका आंसर डी और सी दोनों ही हो सकता है, लेकिन पेपर में अगर मुझे लगा के आना होगा तो मैं सी लगा के ही आऊंगा। डाइटरी फाइबर अलग से स्पेसिफिकली मैंने यहां पे आपको डाइटरी फाइबर्स पढ़ाए हैं। डाइटरी फाइबर, डाइटरी फाइबर्स देखिए इसके अंदर कहीं ना कहीं जरूर मिलेगा मुझे ऐसे डाइटरी फाइबर। देखिए स्पेसिफिकली मैंने आपको पढ़ाया था, डाइटरी फाइबर जो होता है हमें कब्ज की बीमारी रोकने में मदद करता है। सिट्रस फूड, कल ही परसों की लास्ट क्लास में बताया कि सिट्रस फूड का मतलब होता है खट्टे फल, और खट्टे फल जो होते हैं विटामिन सी प्रचुर मात्रा में इसके अंदर होती है। आ जाओ भाई, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम वाली बात थोड़ी है, मैं आपको दिखाता हूं। Citrus foods contains vitamin C, boost immunity, भाई वाइडली यूज्ड ड्यूरिंग कोविड 19। कितना क्लियर कट तो आप लोगों को पढ़ाई थी ये वाली चीज। Unit of food energy is calorie, इसका सही जवाब है। Which of the following nutrients are need strong bones के लिए क्या चाहिए? सभी के सभी चाहिए। इसको थोड़ा सा मोटा कर लेते हैं, इसको चलाने में थोड़ा सा मजा नहीं आ रहा है मुझे, इसको इतना मोटा कर लेते हैं, हाँ अब ठीक है। केराटिन बालों में होता है भाई केराटिन, ठीक है। A substance needed by the body for growth, repair and maintenance of the body जो है, इसका सही जवाब है प्रोटीन। ये भी मैंने आपको पढ़ाया था, कहां पढ़ाया था देखो फिर दिखा देता हूं आपको। इन वाले नोट्स के अंदर एकदम ऊपर जाते हैं, एकदम ऊपर जाते हैं, यहाँ पे चले जाते हैं नोट्स के अंदर। यहाँ पे जो पहली वाली क्लास है उसकी आखिरी स्लाइड पे आपको ले जा रहा हूं मैं, आखिरी स्लाइड, आखिरी स्लाइड, आखिरी, ये रहे भैया बॉडी बिल्डिंग फूड, ये लिखे क्या है प्रोटीन। देखो साफ साफ तो लिख के बताया था, और कैसे बताना है। कौन सा फूड ग्रुप जो है वो रेशे प्रदान करता है? फल और सब्जियों में रेशे होते हैं। रिकेट्स की बीमारी, खूब चिल्ला चिल्ला के बताया मेरे प्यारे बच्चों, क्या बताया था चिल्ला चिल्ला के? मैंने चिल्ला चिल्ला के बताया था कि रिकेट्स की जो बीमारी होती है वो होती है विटामिन डी की कमी से, हड्डियों से रिलेटेड है। प्रोटीन की रिक्वायरमेंट जो है उसके ऊपर जो हमें सही जवाब है वो बी है। वैसे छप्पन होता है इसका आंसर सही, तो क्लोजेस्ट जो है सिक्सटी दिखाई मुझे दे रहा है। कौन सा एज ग्रुप इन्फेक्शन ज्यादा होता है? बच्चों में भी, ये छोटे शिशु जो होते हैं ना उनको कभी भी इन्फेक्शन हो सकता है। युवाओं की तो बड़ी मजबूत होता है, इम्यूनिटी जो होती है, प्रतिरक्षक क्षमता वो बहुत ज्यादा होती है। दूध में पाया जाने वाला जो प्रोटीन है उसका नाम है कैसीन। अगर आपने मेरे 1000 एमसीक्यू की सीरीज देखी है, अगर आपने देखी है तो मैंने ये वहां पे पढ़ाया हुआ है। पिचहत्तर क्वेश्चन से हमने एक हजार क्वेश्चन पढ़े हैं, ठीक है, वो मैंने वहां पे पढ़ा है। जॉन्डिस, जॉन्डिस कौन से को असर करती है? लीवर को असर करती है। स्कर्वी बताया था ना, स्कर्वी में सी आता है और विटामिन सी, ऐसे करके यहां से हम निकाल सकते हैं। मैंने बताया था बेरी बेरी जो बीमारी है, बेरी बेरी, वो विटामिन बी, यहां से बी से बी निकाल लेना। मैंने ये यार कई बार आप लोगों को ये वाली चीज मैं बता चुका हूं। मेरा कैमरा ही एडजस्ट नहीं हो पा रहा, मैं अच्छा सा ही नहीं लग रहा हूं, लग रहा हूं क्या? नहीं लग रहा ना, I know. चलिए, अच्छा लग रहा हूं नहीं लग रहा हूं, लेकिन पढ़ने में अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है ये आप मुझे बता दीजिए फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिख के। तो क्या आपको मेरे साथ पढ़ने में अच्छा लग रहा है? अगर नहीं भी लग रहा है तो झूठ बोल देना, लेकिन लिखना यही कि सर हमें बहुत अच्छा लग रहा है। और क्योंकि आपको अच्छा लग रहा है तो फिर आपको एक काम करना तो बनता है, इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। जिनका पेपर है आने वाले समय में या जब आपके जूनियर्स आएंगे उन सबको जरूर शेयर करना। क्या शेयर करना? ये वाली वीडियोज, वो इसको पढ़ के आराम से पास हो सकते हैं, क्योंकि वैसे भी इस पेपर में क्वालिफाई या नॉन क्वालिफाई दो ही चीजें होनी हैं।
National institute of nutrition Hyderabad के अंदर स्थित है हमारा। Deficiency of vitamin A xerophthalmia, ये जो हमारी जीरो फथेलमिया जो भी बोलते हैं इसको यार बहुत टफ है। वैसे इसको नाइट ब्लाइंडनेस मैंने आपको पढ़ाया था, मुझे लगता है अगले पेपर में पक्का सवाल आएगा कि नाइट ब्लाइंडनेस किसकी कमी से होती है, विटामिन ए की। विटामिन ए को क्या कहते हैं, रेटिनॉल कहते हैं, कितनी बार तो बता चुका हूं, है ना। एड्स, एड्स किससे होता है, वायरस से होता है। वायरस का नाम क्या था, एच आई वी। देखो जो सवाल मैं आप लोगों से बोल रहा हूं जैसे एच आई वी, ये पेपर में आने की हाई संभावना है। देखो मैं आपको दिखा देता हूं ये भी ना, मैंने यहां आपको लास्ट स्लाइड से जस्ट पहले पढ़ाया था। कहा गया भाई, कहा गया, कहा गया, कहा गया, कहा गया, कहा गया, कहा गया, यहाँ एच आई वी वायरस से होता है। वायरस का नाम क्या है, human immunodeficiency virus, H I V one, H I V two, साफ सब पढ़ा चुका हूं। गोइटर, गोइटर की बीमारी की तो फोटो भी दिखाई थी, जिसमें ये हमारी थायराइड ग्लैंड जो होती है वो फूल जाती है, सूजन आ जाती है। Chemical name of vitamin B two, कितनी बार बोला था ना, ये वाला चार्ट दिखा के आप सबको, ये वाला चार्ट दिखा के बोला था ना, पढ़ लेना। यहाँ पे एक और चार्ट दिया था आप लोग को, बोला था पढ़ लेना। एक और चार्ट दिया था, बोला था पढ़ लेना। रिबोफ्लेविन, रिबोफ्लेविन इसका सही जवाब है। नॉर्मल ब्लड प्रेशर बताया था 120 180 होता है। बीसीजी किसकी वैक्सीन होती है, टीबी की बताई थी, सब सब ये आखिरी वाली क्लास में चलता था। Cretinism is caused due to deficiency of which mineral, ये थोड़ा मैं भी भूल गया हूं, बट आयोडीन इसका सही जवाब है। प्रोटीन कैलोरी मैलन्यूट्रिशन से मैरासमस होता है। Which one of the following is monosaccharides, monosaccharides बोलो या मोनोसेकेराइड बोलो, वैसे ये ज्यादा सही है, लेकिन कुछ लोग सेचराइड्स भी बोलते हैं, शायद गलत बोलते हुए, मैं साइंस का नहीं हूं तो मुझे पता नहीं है। तो 47 का जवाब है ग्लूकोज, मोनो है, ये सब मोनो नहीं है। एंजाइम्स किससे बनते हैं भाई, एंजाइम्स हमारे प्रोटीन से बनते हैं। कौन सा एक कम्युनिकेबल डिसीज है, पढ़ाया था ना, पढ़ाया था ना, दिखाऊं कहाँ पढ़ाया था, देखो चलो दिखा देता हूं कहाँ पढ़ाया था, साफ साफ पढ़ाया था यहां पर मैंने आपको कि कौन से डिसीज कम्युनिकेबल नॉन का, ये लिंक भी दिया था भाई, इसमें से देख लेना। डायबिटीज नहीं होता, हाइपरटेंशन नहीं होता, टीबी नहीं होता, कैंसर नहीं होता। कौन सा कम्युनिकेबल डिसीज, कौन सा एक संक्रामक रोग है, sorry TB, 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 TB होता है, ट्यूबरक्लोसिस जो है टीबी की बीमारी। पोलियो भी बताया था मैंने, पोलियो की बीमारी क्या है, एक संचारी रोग है। फैट किससे बनते हैं, ये सवाल अगला आपके सामने आया है कि फैट आखिर किससे बनते हैं, 50 का आंसर है बी। उसके बाद हम चलते हैं आगे और देखते हैं इक्यावन। एडिशनल कैलोरी साफ साफ बताया था भाई 20% से 30%, 300 कैलोरी का मैंने आपको पहले ही 15% सॉरी 15% एक्स्ट्रा कैलोरी चाहिए होती है एक व्यक्ति को, 2000 चाहिए होती हैं, इसका 15% प्रेगनेंसी के दौरान, यानी 300 कैलोरी कम से कम। और जब माँ दूध पिला रही होती है जिस समय अपने बच्चे को, उस समय 500 कैलोरी उस अवस्था में उनको ज्यादा चाहिए होती है। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लेना, पेपर में देखो आ ही गया। Moon face and pot belly, जो पॉट बेली, पॉट बेली मतलब तोंद बेसिकली वो कह रहा है। ये कौन सी बीमारी? क्वाशियरकोर की ये एक सिम्टम है। पाँच फूड ग्रुप में सबसे पहला जो फूड ग्रुप है, ये मैं आप लोगों के लिए निकाल के बैठा हुआ था। इसमें थोड़ा सा ना कंफ्यूजन हो रहा था, अलग अलग जगह अलग अलग दे रखा था, लेकिन cereals, grains and their products जो है, ये वाला जो पार्ट है, ये इसका सही जवाब है as per the book. Fat is digested by which enzyme? Fat को कौन सा एंजाइम? लिपेज, लिपेज नहीं है, सॉरी, ये लाइपेज है, लाइपेज, लाइपेज है ये, ठीक है, ये लिखा है हिंदी में lipase. Deficiency of vitamin is associated with neural tube defects, B12, vitamin B12 इसका सही आंसर है। पूफा की full form poly unsaturated fatty acids होती है। बहुत सारी फुल फॉर्म और भी बताइए, आ सकती है उनमें से। बैक्टीरिया से कौन सी बीमारी नहीं होती है, यानी पूछ रहा है वायरस से कौन सी होती है ना, वायरस से कौन सी होती है। इसका आंसर तो हेपेटाइटिस ए है, पर मैं आपको यहाँ फिर से अपने चार्ट में ले आना चाहता हूं। यहां मैंने देखो साफ साफ लिखा हुआ है, ये वायरस लिखा हुआ है ना, यहाँ पे मैंने बैक्टीरिया लिखा है कॉलरा का, टाइफॉइड का, यहाँ पे कॉलरा टाइफॉइड दोनों दिए हुए हैं। तो अगर आप मेरी वो वाली बात मान लें और बीमारियों के बारे में पढ़ लें तो काफी पेपर तो वैसे ही सॉल्व आपका हो जाएगा। अट्ठावन का सही जवाब है गॉइटर। सॉल्ट आयोडाइज करने क्यों करनी हो चाहिए जरूरी है, जिससे गॉइटर से बचा जा सके। Which vitamin is present only in food of animal origin? दो ओरिजिन के फूड्स बताए थे ना भाई, एक एनिमल का और दूसरा कौन सा ओरिजिन बताया था? Plant origin. कितने ओरिजिन के फ्रूट बता, फूड बताए हैं? दो। दो। टोटल कितने प्रकार के न्यूट्रिएंट बताए हैं? छह। ध्यान है ना सबको? जरा यस सर लिखिए फटाफट सब लोग, सबको ध्यान है ना? सबको ध्यान है? कमेंट करिए, ऑफलाइन ऑनलाइन कभी भी देख रहे हो वीडियो, कमेंट करके बताइए, सबको ध्यान है? तो इसमें यह पूछा है कि ऐसे कौन सी चीज है जो केवल एनिमल ओरिजिन से मिलती है, यानी केवल और केवल जंतु जगत से हम सबको प्राप्त हो सकती है। इसका जवाब है vitamin B twelve. Vitamin B twelve vegetables में नहीं मिलता। लैक्टेशन के दौरान किसकी जरूरत पड़ती है? इसका आंसर है कैल्शियम। हाई कोलेस्ट्रॉल की डाइट होगी तो हार्ट को अफेक्ट करेगी बहुत ज्यादा। इनमें से शिशु के अच्छे स्वास्थ्य को क्या दर्शाता है? आपको याद होगा हमारे बच्चे, हमारे परिवार में, हमारे आस पड़ोस में कोई बच्चा होता कहता है अरे यार शिशु बड़ा स्वस्थ, और वजन उसका नापा जाता है। तो शिशु के जन्म के समय का वजन ये निर्धारित करता है कि वो कितना स्वस्थ है, ये दर्शाता है वो कहीं ना कहीं। आयरन के एब्जॉर्प्शन के लिए किसकी आवश्यकता हमारे शरीर को पड़ती है? विटामिन सी, मैंने आपको बताया नहीं था बट पेपर में आ गया। हाइपोग्लाइसेमिया यानी शुगर का कम हो जाना, डायबिटीज से ये रिलेटेड है। देखो ग्लाइसीमिया लिखा हो इसका मतलब ये बात कर रहा है ग्लूकोज की, ग्लाई वर्ड अगर यूज हो रहा है तो ये ग्लूकोज की बात कर रहा है। अब हाइपो या हाइपर, एक होती है हाइपर ग्लाइसेमिया, ठीक है, ये है हाइपो, एक होती है हाइपर। हाइपर मतलब ज्यादा होना, हाइपो मतलब कम होना। तो इनमें से दोनों में से कुछ भी हो तो ये डायबिटीज से रिलेटेड होता है।
Nutrition under children five years of age के छोटे हों तो उपरोक्त तो सभी इसका जवाब है कि अगर कोई बच्चा पांच साल से कम का है तो उसके पोषण को जांच करने के लिए कौन से घटक आवश्यक है, उसके वजन, लंबाई, उम्र, तीनों ही चीजों को गौर किया जाएगा। देखो आ गया ना भाई आईसीडीएस 1975, मैंने पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? देखो अभी आपको दिखा देता हूं कि मैंने आपको पढ़ाया था या नहीं पढ़ाया था। 1975 में आई थी आईसीडीएस। एक एमजी नियासिन 60 मिलीग्राम ट्रिप्टोफैन से निकलती है। हाइपरटेंसिव पेशेंट के लिए डैश, ये जो है ना इसका सही जवाब है। इसकी जो फुल फॉर्म होती है ना, मैं जरा थोड़ा सा इसको पतला कर लूं, इसकी फुल फॉर्म होती है डाइटरी, ए से है approach, dietary approach to stop hypertension, ये इसकी फुल फॉर्म है। डी से डाइटरी, ए से अप्रोच, एच से स्टॉप और एच से हाइपरटेंशन। ये एक्सक्लूसिवली इसी के लिए एक डाइट है, इसको डैश इसका सही जवाब है। प्रोटीन जो है उसका आंसर हो गया डी। डेफिशिएंसी ऑफ कैल्शियम जो होती है ऑस्टियोपोरोसिस कहलाती है ये भाई। Deficiency of calcium in body is known as osteoporosis. सही बोल रहा हूं या गलत बोल रहा हूं आप लोग कमेंट में बताएंगे और हम करेंगे साथ साथ गूगल। गूगल क्यों कर रहा हूं? क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप लोग हम मेरे साथ देखें कि अगर हमें किसी सवाल के बारे में एक्स्ट्रा जानकारी इकट्ठी करनी है तो वो कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं होता है, बहुत बड़ा टास्क नहीं होता है। क्यों नहीं होता है बहुत बड़ा टास्क? गूगल में जाओ, इंटरनेट कनेक्ट करो और खोज लो भाई। अभी मैं गूगल खोल रहा हूं, देखो नेट मैंने कनेक्ट किया है, दो मिनट शायद लग जाए, पर आपको दिखा रहा हूं, आप सब जानते हो, मतलब मैं फिर भी आपको जबरदस्ती दिखा रहा हूं। ये तो गूगल डॉट कॉम, जिसको हम अन्य भाषा में क्या कहते हैं, गूगल बाबा के नाम से भी जानते हैं। ये हमारे गूगल बाबा, पाए लागू वाले बाबा हैं। चलिए जब तक खुल रही है तब तक हम आगे चलते हैं। मॉर्निंग सनरेज, मैंने आपको बताया था सनशाइन विटामिन किसको कहते हैं, विटामिन डी को कहते हैं। गूगल खुल गया है तो भाई क्लियर कट सवाल था, deficiency of deficiency of calcium is called, deficiency of calcium is called hypocalcaemia. अब चलो ये तो एक अलग ही सवाल हो गया, जरा हम पढ़ लेते हैं ऑस्टियोपोरोसिस के बारे में। Osteoporosis, osteoporosis, osteo bone develop and bone mind degree अब आपने सोचा होगा मैंने ये क्या पढ़ लिया, मैंने इसीलिए ऐसे पढ़ा है क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि कोई एक सवाल ऐसा जरूर छोड़ूंगा जिसका जवाब मैं आपको गलत बताऊंगा और उसका सही जवाब आपको ही देना है। कैसे देना है? कमेंट करके देख सकते हैं, व्हाट्सएप के माध्यम से दे सकते हैं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे गूगल करिए, देखिए कि किसकी डेफिशिएंसी से क्या डिसीज होता है। इतनी सी बात आपको समझनी है, ठीक है। चलिए मैं इस सवाल को यहीं छोड़ रहा हूं, इसका जवाब आप लोग मुझको देंगे।
केमिकली प्रोटीन कंटेन 72 जो हमारा क्वेश्चन है इसका सही जवाब है। इसमें एक्चुअली कंफ्यूजन है, सी एच ओ एन अगर मैं लिखूं, कार्बन भी होता है, हाइड्रोजन भी होता है, ऑक्सीजन भी होता है, नाइट्रोजन भी होता है, तो कार्बन हाइड्रोजन नाइट्रोजन और ऑक्सीजन भी होता है, तो बी या सी दोनों ही इसका मेरे हिसाब से तो सही जवाब है। एक हेल्दी इन्फेंट का बर्थ वेट ट्रिपल हो जाता है, मतलब कोई बच्चा 100 ग्राम का पैदा हुआ है, 100 ग्राम को तो नहीं हो सकता है, तो एक साल 12 माह के अंदर वो 3 गुना वजन पा लेता है। बिल्कुल सही, इसका यही जवाब है। Among young adolescent girls deficiency of which nutrient is common? Iron इसका सही जवाब है। फिर देखो आईसीडीएस पे आ गए, ICDS all of the above इस वाले का सही जवाब है। Which vitamin makes DNA and genetic materials in cells? तो ये इसका सही जवाब है विटामिन बी ट्वेल्व। एंटीऑक्सीडेंट विटामिन हो गए आपके ई और सी, ई और सी जो होते हैं एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। इसका आंसर है 60 एम जी। ये N N N, national nutrition policy वाले, ये भी मैंने आपको बताए थे कि इसको पढ़ना जरूर है हमें, बट एग्जैक्टली नहीं बता पाया था। हेड चेस्ट रेशियो मैंने आपको पढ़ाया नहीं, आज पेपर में जब देखा तो पहली बार ही मैंने पढ़ा। सिर और छाती का अनुपात शिशुओं में नापा जाता है, जिससे ये पता चल सके कि उनके शरीर की बनावट सही है या नहीं है, ठीक है, इसीलिए नापा जाता है। बैलेंस डाइट जो होती है हमारी, उसका आ, क्या होती है बैलेंस डाइट? बैलेंस डाइट बताया था जिसमें सारे न्यूट्रिएंट्स एडिक्वेट यानी उचित मात्रा में उपलब्ध हैं, वो हो गई हमारी बैलेंस डाइट। WHO का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? जिनीवा। देख लो भाई, दिखा देता हूं, बताया था कि नहीं बताया था। ये रहा देखो डब्ल्यू एच ओ जिनीवा, साफ साफ बताया है। दीनदयाल अंत्योदय योजना बताई थी 2011, नहीं नहीं बता पाया था, लेकिन आपको बोला था कि ज्यादातर योजनाओं को पढ़ जाना, मैं नहीं बता पाया था, ऑनेस्टली आपको बता रहा हूं। 2011 इसका सही जवाब है। बीएमआई मैंने आपको बताया था कि केजी ऑब्लिक मीटर, बीएमआई होती है केजी ऑब्लिक मीटर, ये रहा भाई केजी मीटर, ये इसका सही जवाब है। Chemical name of vitamin A retinol, कहा था ना, पढ़ लेना, रेटिनॉल जरूर आएगा। आंखों के लिए अच्छा होता है, गाजर में मिलता है, रेटिनॉल इसको कहा जाता है। नाइट ब्लाइंडनेस, नाइट ब्लाइंडनेस आने वाले पेपर में सवाल आ सकता है, नाइट ब्लाइंडनेस। कर्ड में लैक्टिक एसिड मिलता है। आयरन किसकी? आयरन हीमोग्लोबिन, खून में हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाने के लिए लौह लवण की आवश्यकता होती है, ठीक है। What is hypoglycaemia? ऊपर पढ़ाया था, हाइपोग्लिसीमिया और हाइपरग्लिसीमिया ये दो हैं, शुगर कम हो जाना और शुगर ज्यादा हो जाना। Lowering of blood glucose level hypo है, और अगर यहां लिखा आता है हाइपर तो यानी hiring increase in blood glucose level है। तो अगले पेपर में सवाल आ सकता है ना ये। डब्ल्यू एच ओ कब बना था? देखो भैया ये पढ़ा रखा है 7 अप्रैल 1948, 1948 इसका सही जवाब है।
Which of the following system protects our body from getting diseases? बताया था प्रतिरक्षा क्षमता बढ़ाने वाले खाने के आइटम बताए थे, वहां बताया था कि प्रतिरक्षा तंत्र, इम्यूनिटी सिस्टम जो हमारा होता है वो हमें रोगों से बचाता है। Which of the following disease does not have a vaccine till date, ये भी पढ़ाया था। देखो भाई कहां पढ़ाया था, अभी दिखा देता हूं आप लोग को, एक सेकंड दीजिए। देखिए नो वैक्सीन अवेलेबल ये लिखा हुआ है, एड्स की बीमारी, इसकी फुल फॉर्म 100% याद करके जाना। कौन से वायरस से होता है? एचआईवी। इसकी फुल फॉर्म 100% याद करके जाना, ये लिखी हुई है पूरी की पूरी कहानी, भूलना नहीं। What is the chemical name for vitamin B seven? कहा था ना बायोटिन का जरूर पढ़ जाना, कहा था, बिल्कुल कहा था, 100% कहा था, पहली वाली क्लास में कहा था बायोटिन की फुल फॉर्म जरूर पढ़ जाना। हमारी बॉडी क्या बनाती है? एंटीबॉडीज बनाती है। कोरोना के टाइम पे बड़ा फेमस हो गया था कि एंटीबॉडीज, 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 उसी के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। इनमें से कौन से फूड हैं जो हमारी इम्यूनिटी को नहीं बढ़ाते? मैंने आपको पढ़ाए थे प्रतिरक्षा क्षमता बढ़ाने वाले पदार्थ, खट्टे फल उसमें थे, विटामिन सी मिलती है, लहसुन भी था, अदरक भी था, चीनी उसमें नहीं थी। देखो दिखा देता हूं, मैंने आपको जो पढ़ाए थे ये सारे पढ़ाए थे, देखो ये रहे, ठीक है। हमारे पास हल्दी भी थी, आंवला भी था, हनी भी था, गार्लिक भी था, जिंजर भी था, शुगर नहीं थी। इम्यून सिस्टम को डिजीजेस को फाइट करने में क्या हेल्प करेगा? इम्यूनाइजेशन। ये पता है किसकी बात करो, उसकी बात करो, बचपन में टीकाकरण होते हैं, हाँ ये लिखा है टीकाकरण। कौन से फूड जो होते हैं ये आंवला, स्पिनच एंड जैगरी, इसका सही जवाब है 90 का है, जिसके अंदर आयरन जो है, आयरन प्रचुर मात्रा में मिलती है। नोट जरूर पढ़ लेना, 50-55 सवाल सीधे सीधे आ रहे हैं। एसेंशियल डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बताया था डाइटरी फाइबर। फाइबर मतलब क्या हो गया? रेशेदार जो हमारे फल फ्रूट खाने हैं उससे क्या होता है, हमारे शरीर के जो पाचन तंत्र है उसको मदद मिलती है, पेट अच्छे से साफ होना संभव हो पाता है। हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत क्या नहीं करेगा? वीडियो गेम खेलना नहीं करेगा भाई, कसरत करने से होगे, स्वास्थ्यवर्धक आहार लेने से होगे, नियमित हाथ धोने से भी होगे, लेकिन वीडियो गेम खेलोगे ना। पबजी कौन कौन खेलता है भैया? पबजी, पबजी, पबजी की फुल फॉर्म किस किस को पता है यार? मैं भी खेलता हूँ पबजी, मन ही कर गया थोड़ा खेलना ही शुरू कर देता हूँ पबजी पबजी पबजी। नहीं मैं खेल नहीं रहा हूँ, मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ। पबजी कितने लोग खेलते हैं? जो लोग खेलते हैं ध्यान रखें, पबजी इतना खेलेगा जितने की लत ना लगे, बहुत ज्यादा ना मुझे तो तेरी लत लग गई लग गई, लत नहीं लगानी है ना, पबजी की भी लत नहीं लगानी है। Which of the following deficiency disease is caused due to vitamin B3 की डेफिशिएंसी से कौन सी बीमारी होती है? इसका जवाब है पेलेग्रा। ए टिपिकल प्रेगनेंसी, हम कहते हैं ना नौ माह, नौ महीने मम्मी के पेट में रहे हैं। मम्मी अभी कई बार ब्लैकमेल करती हैं, आज तू मुझे जवाब दे रहा है, नौ महीने मैंने तुझे अपनी कोख में पाला है, हैं देती है ना? वो नौ महीने को आप फोर से मल्टीप्लाई कर लो, फोर से फाइव, फोर पॉइंट फाइव से, तो चालीस हफ्ते, मतलब किसी महीने में पांच हफ्ते भी होते हैं, किसी में चार, लगभग चालीस हफ्ते की गर्भावस्था होती है। और लास्ट क्वेश्चन, एकदम लास्ट क्वेश्चन, निम्न में से क्या आवश्यक है हमारे शरीर में तंत्रिका आवेगों के संचरण के लिए? बड़ी खतरनाक वाली हिंदी इसके अंदर पूछी गई है, लेकिन इसका आंसर है सोडियम। तो सोडियम जो है हमारे ब्रेन से नर्व इंपल्सेस को ह्यूमन बॉडी में पहुंचाने का काम करता है। अगर सोडियम की मात्रा और पोटेशियम की मात्रा डिस्टर्ब हो जाए हमारे शरीर में तो इंसान डिलेरियम या उसको अजीब सी स्थिति परिस्थिति में वो चला जाता है। ये था आपके फूड एंड न्यूट्रिशन का पूरा का पूरा सॉल्यूशन, जो कि DBRAU university के बीए वाले बच्चों का 2023 का एग्जाम का पेपर था। बीएससी बीकॉम वालों को इससे डेफिनेटली मदद मिलेगी, या किसी भी यूनिवर्सिटी के बच्चे हो, ये ध्यान रखें कि पेपर इन्हीं टॉपिक से रिलेट होके ही आने वाले हैं, इधर उधर से कहीं से नहीं आने वाले हैं। तो अगर आप रिलेटेड क्वेश्चंस पढ़ जाते हैं, जैसा कि हमने ह्यूमन वैल्यूज में किया, तो निश्चित रूप से पेपर तो आपका भाई लोग शानदार एकदम जबरदस्त वाला होने वाला है। ये वीडियो समाप्त हो गया है। मुझे लगता है कि फूड एंड न्यूट्रिशन वाले स्टूडेंट से इस बार का जो मेरा साथ है वो यहीं पे समाप्त हो जाएगा। मैं सारी पीडीएफ आपसे शेयर कर चुका हूं, क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है सब बता चुका हूं। आप लोगों से विदा लूंगा, अगले सेमेस्टर में फर्स्ट एड एंड हेल्थ पढ़ेंगे हम लोग साथ में, तब तक के लिए मैं विदा लूंगा। शायद आप लोग मुझे याद करेंगे कि हाँ सर आए थे और इन्होंने हमें कुछ शेर सुनाया था, कहा था कि गुलकंद चीज क्या है, आप पूरा पान लीजिए, उबल रही है चाय कप से छान लीजिए। सर ने कहा था मेरा जीवन कोरा कागज कोरा ही रह गया, बिल्ली सारा दूध पी गई कटोरा ही रह गया। ये पेपर में नहीं आने वाला है, पेपर में जो आने वाला है वो आपके सामने यहाँ पर मौजूद है। मैं इस वीडियो को बंद करता हूँ, आप लोगों से जाते जाते फिर से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और लिख दीजिएगा कि अगले सेमेस्टर में आप लोग किससे पढ़ने वाले हैं, किससे पढ़ने वाले हैं। अगले सेमेस्टर में अपने जूनियर्स को भी बताइएगा कि वो किससे पढ़ने वाले हैं। जब पचास साल के बुड्ढे हो जाओगे ना तुम लोग, तो अपने बच्चों के बच्चों के बच्चों को बताना कि सर से ही पढ़ना है। सर की वीडियो यूट्यूब पे हमेशा अवेलेबल रहेंगी। सारे मजाक को एक कोने में छोड़ते हुए पूरी भावनाओं के साथ आप सबको कहता हूं अलविदा, अलविदा। तब तक के लिए जब हम अगली बार मिलेंगे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे एक प्यारा सा बाय कह दीजिएगा। रोऊंगा नहीं मैं, सख्त लौटना हूं। Bye bye guys, take care, see you.